तो देखिए ये हायर कंपनी का geyser है और इसके आउटलेट से पानी नहीं आ रहा है। इसके अलावा ये geyser पानी लीकेज कर रहा था, पानी लीकेज कर रहा था वो element से कर रहा था और इसके अलावा इसके आउटलेट से पानी नहीं आ रहा था। ये दोनों चीज़ हमें सही करना है, ठीक है। अगर मान लो आपको आउटलेट समझ में नहीं आ रहा हो किस तरह से इसका आउटलेट में पानी खोले ताकि आउटलेट से पानी आने लगे या फिर गर्म वाला पाइप से पानी आने लगे, अगर नहीं समझ में तो ये video को देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट video. video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे पहले तो ये element मुझे बदलना है, पर element बदलने से पहले मैं इसका जो पाइप ब्लॉक है आउटलेट वाला उसको मैं खोलूंगा, ठीक है। मैंने बहुत मेहनत किया, नहीं खुल रहा है तो एकदम हेवी जुगाड़ बताने वाला हूँ आप सभी को, वो कैसे करना है मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों हम इसको शॉप पे ले आए और यहाँ पे देखिए हम इसका रॉड ही निकाल दिए पूरा आउटलेट का, ये इनलेट है या आउटलेट है, तो आउटलेट का पूरा रॉड मैंने निकाल दिया दोस्तों। उसको मैंने चाबी से खोला था, अठारह की चाबी से खुल गया तो घुमा करके मैंने निकाल दिया। देखो अंदर में एक ही वो पाइप दिख रहा है, बाकी दूसरा पाइप नहीं दिख रहा था। तो इसको मैंने कैसे निकाला दोस्तों, एक नट होता है वहाँ पे, अगर चाहे तो नीचे से खोल करके देख सकते हो। और हर geyser का जो पाइप होता है आउटलेट का हो या इनलेट का निकलता है हमेशा। देखो यहाँ पानी अंदर नहीं जा रहा है, यानी कि नहीं निकल रहा है, पाइप ब्लॉक हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे कि एक रॉड लेंगे, लेकिन मैं वेल्डिंग रॉड से इसको ठोक दूंगा। अभी पहले देखिए यहाँ पे एक बूंद भी पानी नहीं आ रहा, ऊपर से हम पानी भर रहे हैं देखो बोतल से, है ना, नहीं निकल रहा ना, आपके सामने में आपने देखा नहीं निकल रहा है। तो हम चलिए इसको टैंकी में पानी डाल लेते हैं, वरना नीचे कीचड़ बन जाएगा। तो यहाँ पर हम डाल लेते हैं सबसे पहले पानी को, तो हमने डाल लिया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कि इसका हम दूसरे साइड से हम वेल्डिंग रॉड घुसा के दिखाएंगे आप सभी को। तो चलिए घुसाते हैं। और इसके अलावा दोस्तों हमेशा ये पाइप, चाहे कोई सा भी geyser, उसका पाइप निकलता है और ना निकले तो ज़बरदस्ती मत निकालना। ये सत्रह नंबर का चाबी देखो, ये वाला चाबी है ना, हाँ, तो यहीं पे लगा करके मैंने इसको घुमा करके निकाल लिया था टैंकी के अंदर से, ठीक है दोस्तों। अभी मैं इसका आउटलेट का पाइप खोल रहा हूँ, तो इस पाइप को हम खोलने के हटाने के बाद दोस्तों बाकी आगे का काम करते हैं। तो video बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मुझे इसका element भी बदलना है दोस्तों, तो video को लाइक कर देना, अपने भाई को सपोर्ट करो यार, सब्सक्राइब भी कर देना। तो यहाँ पे हम इस पाइप का रॉड को निकाल लिया है, अलग कर लिया अब हमने। अब दोस्तों हम कुछ भी ना, देखो इस साइड से तो ठोका हो तो नहीं जा रहा था, अब इसको अपोजिट साइड से ना, मतलब कोई कील वगैरह या फिर लोहे का कोई चीज़ मैं ठोकूंगा, जिससे वो जो ब्लॉक है बीच में पाइप ब्लॉक हो गया इसके बीच में, ठीक है। देखो शुरू में नहीं दिख रहा ना, लेकिन इसके बीच में ब्लॉक हो गया है, मतलब स्केलिंग बीच में जम गया है। तो हम कुछ इस प्रकार से देखो दोस्तों यहाँ पे हम इसको ठोक दिए हैं। <clears throat> पहले तो मैं इसको किससे ठोका था, मतलब पिलास से ठोका था। देखो यहाँ पे जैसे ही मैंने ठोका था तो पानी बाहर निकलने लगा, ठीक है। तो उससे पहले मैंने पिलास से कस के ठोका था, जिसकी वजह से वो उसका जो स्केलिंग था बीच में भरा हुआ था, जहाँ पे देखो जहाँ पे फंस रहा था वहीं पे फंसा हुआ था। तो स्केलिंग बीच में था, जिसके कारण दोस्तों क्या हो रहा था कि पानी आउटलेट से नहीं आ रहा था, बिल्कुल सही तरीके से नहीं आ रहा था। तो हम बाद में क्या करें कि इसको हम निकाल लिया आउटलेट का पाइप। अब देखो यहाँ पे पानी डाल रहे हैं, देखो पानी किस तरह से निकल रहा है, यानी कि इसका जो पाइप है बिल्कुल क्लीन हो गया है। अब जैसे निकाले थे वैसे ही हम लगा भी देंगे इसको। तो चलिए लगा देते हैं।
तो ये पाइप रखा हुआ है, एक मिनट दे देते हैं। अभी साफ़ सफाई करने के बाद लगाएंगे, ऐसे डायरेक्ट नहीं लगाना है पाइप को, पहले क्लीन कर लेना अच्छी तरीके से। तो देखो गंदा उंदा है तो क्लीन करके लगाना, वरना क्या वाटर लीकेज होगा। देखो यहाँ पे एक नट है, आपने कभी नट देखा है ऐसा? तो जहाँ पे मैंने पकड़ रखा है वहाँ पे एक नट लगा हुआ है, सत्रह अठारह नंबर की चाबी से खुलेगा वो, तो खोल लेना, या फिर कोई दूसरा geyser रहेगा तो उसमें खींचने वाला होता है, ठीक है। सारे geyser में पाइप निकलता है, एक बात याद रखो। आप निकालना कैसे वो आप दिमाग लगाना या फिर किसी से पूछ लेना। बाकी यहाँ पे देख लो, इसका मैंने खोल के दिखाया आप सभी को। अब यहाँ पे हम कस देंगे, ऊपर का नट है और नीचे भी कसने वाला है तो कस देंगे हम। बाकी सत्रह का चाबी लेंगे और इसको कस देंगे, ठीक है। अब दोस्तों इसका पाइप तो आउटलेट खुल गया, यानी पानी तो अब आउटलेट से आने लगेगा। तो अब हम जाकर के इसका element बदलेंगे, वरना हमारा क्या होता, पैसा नुकसान हो जाता अगर आउटलेट का जो पानी नहीं आता तो। चलिए इसको हम अच्छे से कस लेते हैं अब। तो यहाँ से हम कस लेंगे बढ़िया तरीके से इसको। तो ये कसा गया बिल्कुल सही तरीके से, और कस लेते हैं। हाँ बस हो गया, अब इससे ज़्यादा कितना कसे अब हो गया ये। अब चलिए इसका element लगा लेते हैं दोस्तों। Element मैंने नया खरीद के लाया है, पुराना वाला हटा दिया हमने, तो नया element लगा दिया। देखो यहाँ पर पूरा चमक रहा है element. और दोस्तों उसमें बीच में ना वो लगाने वाला था, क्या बोलते हैं उसको यार, स्केलिंग रिमूव करने वाला या फिर स्केलिंग एब्जॉर्ब करने वाला, ठीक है। तो वो वाला मैंने अंदर लगा दिया element के अंदर ही। तो दोस्तों नया element लगा दिया हमने, वायरिंग वगैरह जैसा था वैसी सेम कर दिया है। और दोस्तों देखो यहाँ पे कि <coughs> ये बिल्कुल सही हो गया। अब चलिए इसका आउटलेट का पानी दिखाते हैं आप सभी को। गरम गरम पानी आ रहा है, तो देखिए ये गर्मा गर्म पानी भाप आ रहा है। देखो यहाँ पे हाथ पे देखो भाप आ रहा है ना, तो पूरा भाप आ रहा है भर भर के, तो यानी कि geyser कंप्लीट सही हो गया है। तो इसका आउटलेट सही करना था और element बदलना था। तो उम्मीद है आप लोग भी अब इसका जो आउटलेट का पानी सही कर लेंगे और element वगैरह भी बदल लेंगे। तो thank you so much आप सभी का video देखने के लिए। मिलते हैं एक और video.